नमस्कार किसान भाईयो, फर्मिंग टेकें डिवी चैनल में आपका स्वागत है किसान भाईयो, आज हम बात करेंगे रोटावेटर के बारे में आपके लिए केसा रोटावेटर सबसे अच्छा रहेगा तो किसान भाईयो, एक किसान के पास सबसे ज़्यादा 40-50 HP की केटिजिरी के टेक्टर ज़्यादा होते है यदि आपके पास भी 40-50 HP की केटिजिरी का टेक्टर हैं तो आपको 5 फीट या 6 फीट का रोटावेटर लेना चाहिए जो 40 ब्लेट के आसपास आता हैं जिसकी प्राइज आपको 80,000 के लगबग पड़ सकती हैं यदि आप पंजन करवा कर खरीते हैं तो आपको सबसेडी मिल जाएगी पंजन के लिए आप अपने करशी बाग अधिकारी से संपत कर सकते हैं किसान भाई यो रोटावेटर बहुत सारी कंपनियां बना रही हैं कोई बताता है हमारा रोटावेटर मिट्टी को ज़्यादा बूरबूरी बनाता है कोई बताता है हमारा रोटावेटर टेक्टर पर कम लोड़ डालता है तो किसान भायो ऐसा बिल्कुल भी संभव नहीं है और सही नहीं है सबसे पहले बात करते हैं मिट्टी को ज़्यादा बुरबुरी बनाना या बारिक करने यदि आपकी भूमी मुलायम है तो ज़्यादा बुरबुरी और बारिक होगी यदि आपकी बुमी काली और कठोर मिटी है तो वो ज़्यादा बुरबुरी और बारिक नहीं होगी किसन भायों आपको यह बात कोई भी नहीं बताएगा कि मिटी को बारिक करने के लिए टेक्टर के PTO RPM का बहुत बड़ा महत्व होता है सबी टेक्टर कमपनियां बताती है 540 PTO RPM यह बात सही नहीं है आप 50 HP की स्रेणी के 5 टेक्टर अलग-अलग कमपनियों के टेक्टर को देखिए रहसो इंजन RPM पर कोई 550 PTO पावर बना रहा है तो कोई 500C बना रहा है और कोई तो 520C बना रहा है यह चीज बहुत ज्यादा महत्वर रखती हैं मिट्टी को बारिक करने के लिए अब बात करते हैं टेक्टर पर कम लोड ढालना यह भी गलत है यह फैसला आपकी मिट्टी और टेक्टर का PTO RPM करेंगे यह ज़ि मिट्टी बुर्बुरी है तो टेक्टर पर कम लोड आएगा यह ज़ि टेक्टर PTO RPM कम निकालता है तो कम लोड आएगा क्योंकि इंजन दबेगा नहीं पर मिट्टी कम बारिक करेगा यह ज़िए दोनो चीज़े सही हैं विट्टी भी मुलायम है और ट्रेक्टर PTO आर्पीम भी कम निकलता है तो 6 फीट की रोटेवेटर को 40 हज़ी का ट्रेक्टर आराम से बिना लोड के खिच लेगा किसान भाईयों मेरे यहाँ पर थ्रेशर कांफरेशर का कायरी या PTO वर्क का ज़्यादा कायरे करते हैं तो वो सबसे ज़्यादा फार्मट्रेक को ही पसंद करते हैं क्योंकि फार्मट्रेक ट्रेक्टर PTO आर्पीम कम निकलता है यदि आप इंजन आर्पीम बढ़ाते हैं तो भी PTO आर्पीम दूसरी स्रेनी के ट्रेक्टर से कम ही निकलेगा जिससे इंजन दपता नहीं और ताकत जादा मिलती है दन्यवाद